इसका जो लेफ्ट साइड का ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं और <laughs> यहाँ के देखिए भाई राइट का ऑटोमेटिक जो है अप्लाई हो जा रहा है। सो हेलो दोस्तों, welcome to master bus official. दोस्तों तो आज हमारे साथ है नीलमणि सर। तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे।
Hello.
और जैसे कि सर को आपने मेरे पहले वाले वीडियो में देखा था, जैसे कि सर अपने एक्स वी थ्री डबल लेके आए थे और आज जो है ये अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर लेके आए हैं। तो सर ये भी black colour,
Yes yes, this is also black. Black is beauty always.
<laughs> तो सर का जो है पसंदीदा कलर वो है ब्लैक कलर। इनकी जो एक्स वी थ्री और वो भी ब्लैक में थी और इनका जो एक्स आई मीन जो इलेक्ट्रिक स्कूटर यहाँ पे देख रहे हैं ये भी पूरी ब्लैक में है। तो आज इस स्कूटर के बारे में हम जानेंगे क्योंकि एक मिड रेंज की स्कूटर है, तो इसके बारे में हम जानेंगे और सर से भी बहुत कुछ पूछेंगे सवाल स्कूटर के बारे में। तो सर ये स्कूटर को आपने कब लिया था?
ये जनवरी फोर्थ को लिया था 2022 में।
जस्ट अभी शायद तीन महीना अभी।
तीन महीना हुआ है एग्जैक्टली तीन महीना।
ओके, तो सर कितना क्या आपने चला दिया है किलोमीटर अभी तक?
अभी तक अराउंड 1800 किलोमीटर चलाया तीन महीना में।
ओके, तीन महीने में अठारह सौ किलोमीटर सर ने जो है चला दिया है। तो सर ये आपको कितनी पड़ी थी तभी?
हमको ऑन ऑन रोड प्राइस पड़ा 83,000 इंक्लूसिव एवरीथिंग।
मतलब इसको गार्ड वगैरह जो वो सब कुछ?
हाँ, ये सब साइड गार्ड, सब सीट कवर, एवरीथिंग सब मिला के 83 इंक्लूडिंग नंबर प्लेट सब कुछ।
ओके, तो सर को जो है काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल गया। और ये जो स्कूटर है मैं बता दूं ये है हीरो की या फोटोन इलेक्ट्रिक, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा है फोटोन करके, ठीक है ना। और ये इनका जो है कंपनी का जो है ब्रांडिंग है, इस टाइप का आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी। और इलेक्ट्रिक का आपको यहाँ पे स्टिकरिंग दिया गया है। तो सर इस गाड़ी के बारे में पहले कुछ बताइए कि आप कैसे आपको मतलब यही आपको पसंद है या फिर इसके अलावा आपने और कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर देखा था, जैसे कि अभी बहुत सारी आ गई हैं कंपनी वगैरह।
वेल, हम तो इलेक्ट्रिक व्हीकल लेने से पहले दो तीन मॉडल मार्केट में सर्वे किया, जैसे कि ओकिना हो, बी एन एल जी हो, और और एक दूसरा मॉडल सीमा इलेक्ट्रिक्स व्हीकल, उसको भी चेक किया था।
जी अच्छा। अच्छा। जी जी जी
बट सब देखने के बाद मालूम चला, खुद को फील हुआ कि नहीं, एक देसी मॉडल लिया जाए। हीरो कंपनी जो ब्रांडेड कंपनी है उसी का मॉडल हमको अच्छा लगा और उसका कंटेम्प्रेरी डिजाइन जो देखे हमको अच्छा लगा।
जी जी जी।
और इसका बूट्स सामने का जो लेग स्पेस है बढ़िया है, ये सोच के हम इलेक्ट्रिक हीरो मॉडल का लेने के लिए सोचा।
तो दोस्तों मैं आपको और एक चीज़ यहाँ पे बता दूं कि सर ने जैसे कहा इसका तो डिज़ाइन देख सकते हैं भाई, पूरी आपको रियल स्कूटर का लगता है और वेस्पा की तरह आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत राउंड शेप की मिल जाती है हेडलाइट, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात जो कि सर भी जानते हैं, सर भी बताएंगे अभी, जो कि इसका बूट स्पेस जो कि आपको ओकिनावा में नहीं मिलता है। अगर मैं प्रेस प्रो की बात करता हूँ नाइन्टी थाउजेंड की आती है वो स्कूटर, लेकिन ये एटी थ्री में भी आपको यहाँ पे बूट स्पेस मिल जाता है। सर थोड़ा सा इसका दिखाइएगा बूट स्पेस कितना क्या आपको मिलेगा?
यस यस यस, इसका बूट स्पेस काफ़ी बढ़िया है। जैसे कि इसका डिजाइन है, यहाँ का आराम से एक हेलमेट भी रह सकता, क्योंकि इसका बैटरी जो है ये डिक्की डिक्की का नीचे है, इसलिए आराम से एक तो फुल साइज का हेलमेट रख सकता है।
ओके, तो ये सबसे बड़ी बात है।
ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज है।
हम्म। जी जी, जैसे कि अगर आप हेलमेट पहन के चलाते हैं तो यहाँ पे सामान वगैरह रख सकते हैं, वो चीज़ यहाँ पे आपको मिल जाता है। बाकी एमसीबी का देख सकते हैं, यहाँ पे एमसी का आपको यहाँ पे मिल जाता है स्विच, ऑटो कट ऑफ का भी आपको यहाँ पे फंक्शन मिलता है।
हम्म।
और बैटरी जैसे सर ने कहा इसके नीचे आपको यहाँ पे मिल जाता है। देखिए भाई बैटरी का जो है प्लेसिंग, हाँ ये है इसका बैटरी, ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पे सोच लगाई है कंपनी ने, और स्पेस के साथ साथ आपको डिज़ाइन लुक्स के हिसाब से भी गाड़ी काफ़ी अच्छा जो है मिल जाता है। तो सर ये रेंज कितना क्या है, थोड़ा सा बताइए इसका रेंज के बारे में।
इसका रेंज कंपनी तो बोलता है 108 किलोमीटर पर चार्ज जाएगा फुल चार्ज होने के बाद, बट मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जो है 90 तो मिनिमम देता है, इसलिए तीन दिन में हफ्ता में दो बार फुल चार्ज करने से that is enough for us, इतना जाता है।
फुल चार्ज में, अच्छा अच्छा। तो सर आराम से आपका जो पेट्रोल का खर्चा तो बच गया होगा काफ़ी कुछ।
ओह यस यस एग्जैक्टली, पेट्रोल का खर्च तो बचता है, नो डाउट।
<laughs> सही, इसीलिए तो सर इसी
नहीं, other than this petrol saving, और एक इसका इसका एडवांटेज है कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली, पॉल्यूशन फ्री, इसलिए आप मार्क किए होंगे सब इलेक्ट्रिक व्हीकल में जीरो एमिशन लिखता है और इसका जो नंबर प्लेट ग्रीन में आता है।
जी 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 सर, जी सर, वो ग्रीन में है। जैसे कि पॉल्यूशन कंट्रोल करती है ये इलेक्ट्रिक स्कूटर और एनवायरनमेंट को काफ़ी क्लीन भी करेगी आगे जाके। तो सर ने क्या अभी बहुत लोग वही उसी की तरफ जा रहे हैं ताकि इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने के बाद एनवायरनमेंट के ऊपर जो पॉल्यूशन है उसका भी प्रेशर थोड़ा सा कम पड़े, प्लस पेट्रोल की बचत हो। तो सर अभी तक आपको क्या क्या कुछ लगा है इसके बारे में, पॉजिटिव थोड़ा बताइए, पॉजिटिव्स के बारे में।
आ, इसका तो पॉजिटिव बहुत सारे हैं, बट स्टार्टिंग विथ इसका जो सबसे बड़ा एडवांटेज है, आपको तो बोला पेट्रोल का बचत हो रहा है।
पेट्रोल की बचत, जी सर।
सेकेंड एडवांटेज है कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, जो कि एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। और तीसरा चीज़ है इसमें ये गाड़ी का खासियत है कि सामने देखिए कितना स्पेस है। जब से पुराना ज़माने का स्कूटर था, सामने बहुत सारे सामान, इवन गैस सिलेंडर भी यहाँ तक आ जाएगा।
ओके।
और डिक्की स्पेस तो आपको दिखाई दिया, और आराम से कितना आप अगर अप हिल में जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा माइनर पाँच दस किलोमीटर का स्पीड में फर्क पड़ेगा, बट कोई रुकावट नहीं है, पहुंचा देगा, कोई इशू नहीं है।
जी सर। हाँ, लेकिन पहुंचा देगा डेस्टिनेशन तो पहुंचा पहुंचा देगा। <laughs> इतना पावर दे रहा है।
और ये सिटी के लिए तो number one choice city riding के लिए।
okay.
अगर लॉन्ग डिस्टेंस किसको जाना है तो अलग चीज़ है, अदरवाइज सिटी राइडिंग के लिए राउरकेला जैसा छोटा सिटी में the best vehicle, electric vehicle Hero.
हाँ। हम्म। तो सर चार्जिंग के लिए कितना टाइम लेता है?
चार्जिंग के लिए कंपनी बोलता है पाँच घंटा फुल चार्ज होने में, अदरवाइज ऐसे पाँच घंटा चार्जिंग करने का दरकार नहीं है, क्योंकि हमको कभी भी जीरो बैटरी में तो चलाना नहीं है इसको।
जी सर, बिल्कुल सही बात है।
ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट जैसे चार्ज लेवल आ जाएंगे, हम अपना गैरेज में इसको चार्ज में बैठा देता है, दो तीन घंटा में फुल चार्ज हो जाता है। That that will be sufficient for all electric vehicles also.
बिल्कुल सही कहा सर ने, जैसे कि ट्वेंटी परसेंट बिलो, जैसे कि आप लैपटॉप चार्ज कर, करते हैं या फिर अपने मोबाइल चार्ज करते हैं तो बिलो ट्वेंटी के आने से पहले ही चार्ज करना चाहिए।
और इसका एक तो लिमिट भी रहता है कि इतना हज़ार किलोमीटर, आई मीन इतना हज़ार जो है चार्ज के बाद बैटरी जो है डैमेज होना शुरू होता है, तो इसी हिसाब से देखना पड़ेगा। तो सर जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा अभी, आ, जैसे कि न्यूज़ में आप दिखाता है कि क्या इलेक्ट्रिक स्कूटर जल गई, दो तीन रोज जल भी गई, ओकिनावा का हो गई, ओला के जल गई थी रिसेंटली। तो सर उसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे?
नहीं, अभी तक तो ऐसा हम फील नहीं किया, क्यों?
नहीं सर, फिर भी डर वर लगता है कि आपको कभी भी कि भाई अगर ऐसा कुछ मेरे साथ हो जाए तो?
हाँ, डर तो लगेगा डेफिनेटली, वीडियो देख के सोशल मीडिया इतना स्ट्रांग है यार, डर तो लगेगा।
<laughs>
बट ताजुब हो रहा है कि जलेगा क्यों, जलना जलेगा क्यों?
जी जी।
एक battery explosion हो जाता है, अचानक फायर आ जाता है, बट डर तो रहता है, बट फिर भी अच्छा है, चलता है। <laughs>
तो एक्चुअली थोड़ा सा जो बैटरी का केयर भी लेते हैं, जैसे सर ने कहा कि बिलो ट्वेंटी से पे, हाँ केयर लेना पड़ता है, ओवर चार्जिंग सर नहीं करना चाहिए इस पे।
हाँ, इसमें बैटरी का थोड़ा केयर भी लेते हैं, जैसे कि आप ओवर चार्जिंग नहीं करना है और रात भर चार्जिंग करके छोड़ लगा के छोड़ना नहीं है, ठीक है।
जी सर, लगा के लगा, हाँ छोड़ देते हैं पूरी तरह से। <laughs>
इसका चार्जर में ऑटो कट ऑफ दिया है, फुल चार्ज होने के बाद ऑटोमेटिक कट ऑफ हो जाता है, but in spite of that आप सम, आपको फुल चार्जिंग होने के बाद अपना घड़ी अपना हिसाब से उसको ऑफ करना है।
हम्म, हम्म। हाँ
और दूसरा प्रिकॉशन आपको लेना है कि कहीं लॉन्ग राइडिंग के बाद आके इमीडिएट चार्ज नहीं करना है, बैटरी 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 गर्म कंडीशन में चार्ज नहीं लेना है।
जी, गाड़ी गर्म होते हैं, गर्म होती है। हाँ
थोड़ा एक घंटा आधा घंटा फोर्टी फाइव मिनट्स करीब तो कूल डाउन होने के बाद आप चार्ज करेंगे। I think that will be best for any electric vehicle, any electric battery charging.
बिल्कुल सही बात है। और जैसे कि सर ने कहा कि बैटरी का थोड़ा सा आपको केयर लेना पड़ेगा, अगर केयर नहीं लेंगे तो आपका न्यूज़ भी आएगा भाई ओ टी वी में <laughs> या फिर किसी भी न्यूज़ चैनल में कि आप भी <laughs> आपकी बाइक भी जल गई।
Care लेना पड़ेगा।
तो इसी हिसाब से आपको थोड़ा सा जो केयर लेना पड़ेगा।
एग्जैक्टली,
इलेक्ट्रिक स्कूटर की मैं बात कर रहा हूँ।
या
तो सर इसमें और क्या क्या फीचर्स दिया गया थोड़ा दिखाएंगे क्या?
हाँ, ये देखिए, जैसे हम इसको स्विच ऑन करेगा, इसमें बहुत सारे फीचर्स दिखाएंगे। बैटरी का चार्ज लेवल दिखाएगा, और कितना स्पीड में जैसे अगर चलाएंगे तो कितना माइल मीटर दिखाएगा, और टोटल किलोमीटर कितना चला है अभी तक 1837 किलोमीटर तीन महीना में चला है, वो इतना दिखाएगा।
ओके, अच्छा
और जैसे ही जैसे आप थोड़ा देर के बाद ये अभी टोटल किलोमीटर अभी ये राइड में कितना जाएंगे वो दिखाएगा।
शो कर रहा है नहीं?
अभी देखिए वो 1837 बिकम्स टू 000, ये एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी दिया है।
अच्छा ओके। तो सर इसमें कुछ मोड वगैरह दिया है कि जैसे कि स्पोर्ट मोड होगी, इकोनॉमी मोड?
हाँ, इसमें एक एक्स्ट्रा मोड दिया है इधर इस साइड में, राइट साइड साइड में, low speed and high speed.
okay,
Low speed मतलब मैक्सिमम 40 किलोमीटर तक जा सकता है, और हाई स्पीड मतलब मैक्सिमम 50 किलोमीटर जाता है।
अच्छा
ये कंपनी बोलता है, but once it is full charge, high mode में हम खुद नोटिस किया है, ये सिक्सटी किलोमीटर स्पीड में चलता है।
अच्छा ओके। तो यहाँ पे भी आपको मोड्स मिल जाते हैं, हमें दो मोड आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, लो एंड हाई मोड में।
यहाँ का ऑप्शन दिया है।
जैसे कि आप इसके हाई स्पीड में चला सकते हैं, लेकिन हाई स्पीड में चलाने से थोड़ी सी जो इसका जो रेंज वो कम हो जाएगा। बाकी इकोनॉमी में चलाएँ जैसे लो में तो आपको पूरी जो है हंड्रेड बोलते जैसे सर ने कहा कि नाइन्टी तक तो आपको दे ही देगी, जैसे कि उन्होंने अभी तक चेक किया है तो नाइन्टी तक आपको मिल जाएगा।
अंडर जी जी। और और एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी इसमें है ये गाड़ी में, ये dual braking system.
Okay,
Dual braking मतलब जैसे आप लेफ्ट साइड दबाएंगे, अब आप नोटिस करेंगे राइट साइड ब्रेक भी दबता है।
तो ऑटोमेटिकली भाई देख लीजिए, ये भी काफ़ी अच्छा फीचर मिल जाता है। देखिए सर अभी यहाँ पे इसका जो लेफ्ट साइड का ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं और <laughs> यहाँ के देखिए भाई राइट का ऑटोमेटिक जो अप्लाई हो जा रहा है। तो सेफ्टी के तौर से काफ़ी अच्छा जो यहाँ पे फीचर मिल जाता है इस स्कूटर में।
जी जी।
तो यहाँ पे स्पेस भी दिया गया, देखिए भाई यहाँ पे स्पेस भी आपको मिल जाता है।
बटन रखने के लिए
हाँ, बोतल वगैरह रखने के लिए, या फिर अपना मोबाइल भी यहाँ पे डाल के रख सकते हैं, तो अच्छा आपको यहाँ पे मिल जाए।
मोबाइल चार्जर भी डिक्की में है।
भाई मोबाइल चार्जर भी दिया गया है, और क्या चाहिए बताइए। <laughs>
This is mobile charger.
Okay, यहाँ पे यूएसबी पोर्ट आपको दिया गया है मोबाइल चार्जिंग करने के लिए। तो भाई काफ़ी अच्छी बात है, इतने सारे फीचर आपको मिल रहा है, वो भी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर में। और सबसे बड़ी बात जैसे कि सर ने कहा कि भाई पेट्रोल की बचत और जो पोल्यूशन की कंट्रोल, वो सबसे बड़ी बात है। तो सर अभी तक आपको इस स्कूटर में कुछ भी नेगेटिव लगा है क्या अभी भी? कुछ भी हल्का फुल्का?
अब अभी तक तीन महीना में अभी तक तो कोई नेगेटिव लगा नहीं है। अब देखते हैं आगे जाके क्या होता है। अभी तक तो कोई नेगेटिव फीचर्स इसमें नोटिस नहीं किए हैं।
ओके, फिर सर जैसे कि स्कूटर की मतलब रेंज हो गई वो तो अलग बात है, इसके फीचर्स को लेकर जैसे अभी बहुत सारे फीचर्स अब निकल रहे हैं स्कूटर में, उसको देख के शायद कुछ लगा हो कि इसमें कुछ अगर दे देता एक्स्ट्रा कुछ तो शायद ये भी बेटर हो जाती उसी हिसाब से।
जी।
कुछ भी लगा है आपको?
इसमें एक ही मैं, मैं, हमको एट्रीब्यूट्स में लगा है कि इसका चक्का बहुत छोटा है।
ओके, टायर का साइज।
टायर आर टेन का टायर दिया है, but I do not know R ten सोच के दिया है कंपनी वाला, मतलब कुछ टेक्निकल डिजाइन।
<laughs> अच्छा, तो ट्वेल्व होता थोड़ा सा बेहतर होता, थोड़ा बड़ा टायर।
हाँ, ट्वेल्व होता तो और थोड़ा बड़ा चक्का होता, बट इसका ग्राउंड क्लियरेंस हंड्रेड फोर्टी सेंटीमीटर है, कोई मिलीमीटर में है, कोई इशू नहीं है।
हाँ, जो टर्निंग वगैरह में जो स्टेबिलिटी मिलीमीटर मिलीमीटर है।
बट चक्का थोड़ा बड़ा होने से बेटर रहता है।
ओके,
बट I do not जो डिजाइन किया है आर टेन क्यों डिजाइन किया, वो सोच समझ के सोच समझ के डिजाइन किया होगा जरूर।
जी जी जी, क्योंकि ओला एस वन में जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में हाँ बारह इंच की दे रही है, छोटा टायर थोड़ा सा मिला तो उसमें थोड़ा सा कंपनी को सोचना चाहिए आगे अगर देगी तो अच्छी बात है।
हाँ, बाकी सब मॉडल में बारह इंच का दे रहा है, इसमें दस इंच का टायर दिया है। तो मैं आगे जाके सोचना चाहिए, अदरवाइज बाकी सब फीचर्स ठीक है।
तो सर ये जो गार्ड के अलावा, जैसे गार्ड आपने कहा गार्ड सबका इंक्लूडिंग आपको एटी थ्री पड़ा, और क्या कुछ एक्स्ट्रा इसमें लगा है क्या आप?
जी। इसमें हम कंपनी शोरूम में बात किया, इसमें कोई एक्स्ट्रा एसेसरीज नहीं आता है। बट ओनली थिंग एक चीज़, हम जैसे साउंडलेस गाड़ी है, कहीं साइड में जाएंगे लेफ्ट टर्न या राइट टर्न लेंगे, इसलिए हम एक्स्ट्रा एक तो फिफ्टी रुपीज़ का एक बजर लगाया, जैसे हम साइड टर्न लेंगे तो इसका साउंड होगा, साउंड होगा एज वेल एज ब्लिंकिंग होगा, लाइट ब्लिंकिंग होगा,
हाँ, पता नहीं चलता। <laughs> अच्छा, ओ अच्छा, तो सर ने जो सिर्फ एक बजर का जो है यहाँ पे इंस्टॉल करवा है वो भी पचास रुपये बस पड़ा है, ज़्यादा इतना प्राइस भी नहीं।
बस बस। That is the only extra thing I have put in my vehicle.
<laughs> ताकि बाइक थोड़ा सा साउंड करे, क्योंकि पूरा जो है sound less car I mean गाड़ी है, स्कूटर है, जैसे पता भी नहीं चलता क्या आपके बगल से निकल जाएगा तो भी पता नहीं चलेगा भाई जा रही है बोल के।
पता नहीं चला।
तो एक्चुअली मैं आपको एक बार स्कूटर दिखा दूँ। भाई देख लीजिए ब्लैक कलर में काफ़ी ज़्यादा डैशिंग लग रही है। लास्ट टाइम जैसे कि सर की एक्स वी थ्री डबल लेके आए थे, वैसे ही तरह आपको यहाँ पे ब्लैक कलर में मिल रहा है इसका जो फोटोन इलेक्ट्रिक। और सीट जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है इसको देख के, जैसे यहाँ पे स्ट्रिपिंग दिया गया है और काफ़ी लंबी भी है भाई सीट, देखिए लंबी चौड़ी है, दो आदमी जो है आराम से यहाँ पे बैठ पाएंगे। ये भी पूरा जो है आपका फुटरेस्ट पूरा फ्लैट रखा गया है ताकि अगर कुछ सामान वगैरह आप रख के भी ले आ, लाना ले जाना कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। सर जो मैट लगा है ये भी दिया था कि गाड़ी में?
ये भी company, everything is company provided.
Okay, ये जो मैट भी वो भी कंपनी से आपको इनको मिला था। तो दोस्तों ये रहा इसका चार्जिंग पोर्ट जिससे आप स्कूटर को चार्ज लगा सकते हैं, यहाँ पे दिया गया, ठीक है ना। और बैटरी जो है वो भी डिटैचेबल, यानी कि आप बैटरी को पूरा निकाल सकते हैं, आराम से निकल के आप चार्ज में लगा सकते हैं, गाड़ी को कहीं लेके जाना नहीं पड़ेगा आपको बार बार करके। बाकी ये रहा इसका पीछे का सेक्शन, देख लीजिए भाई, पूरा जो गार्ड वगैरह उसके साथ ही गाड़ी आपको मिलेगी। ऐसा नहीं है कि गार्ड को आपको अलग अलग से लगाना पड़ेगा, सब कुछ मिला के आपको मिलेगा ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है। बाकी जो टायर की जो सर ने कहा यहाँ पे, तो यहाँ पे टायर देखिए भाई थोड़े से जो छोटी आपको देखने को मिलेगी, तो इसको कंपनी को थोड़ा सा जो है बड़ा आई मीन ट्वेल्व इंच का एटलीस्ट देना चाहिए इसका जो टायर का सेक्शन है, ताकि जो कॉर्नरिंग में जो स्टेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छा मिले। तो जैसे कि अभी देख रहे हैं सर थोड़ा सा क्या राइड मार के आते हैं अभी, तो देखते हैं। सर आपका हाइट कितना है?
मेरा पाँच फुट आठ इंच।
भाई देख लीजिए पाँच फुट आठ इंच का जो सर का हाइट है। और देखिए भाई देख रहे हैं तो आराम से जो है कंफर्टेबली बैठे हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेग रूम देखिए भाई, लेग का जो स्पेस है यहाँ पे देख लीजिए, काफ़ी अच्छा स्पेस आपको मिल जाएगा। तो अभी सर एक तो राइड मार के आएंगे, देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपका हाइट भी फाइव फुट एट इंच है या फिर मेरे हाइट का है तो भी आप आराम से इसमें कंफर्टेबली बैठ पाएंगे, जैसे सर यहाँ पे पूरा बैठ के चला के दिखाए इस स्कूटर को। तो सर आपका बहुत बहुत थैंक यू हमें टाइम देने के लिए और अपनी जो ब्लैक ब्यूटी को लाने के लिए सामने। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो और ये जो <clears throat> स्कूटर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा।
Thank you, thank you.
तो मिलता है वीडियो में, धन्यवाद।